अस्सलाम वालेकुम, welcome to foodie fie. कैसे हो हमारे फूडीज़ दोस्तों? उम्मीद करती हूँ अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए zingy parcel के चिकन स्टफिंग के zingy parcel जो हमने बनाया था उसकी स्टफिंग की रेसिपी लेके आए हैं। हम आपको इस zingy parcel की रेसिपी दे चुके हैं, अब इसकी स्टफिंग की रेसिपी दे रहे हैं। ये हमारा चिकन है जो हमने छोटे छोटे पीस में कट किया है। Red, green and yellow bell pepper है जो हमने फाइनली चॉप्ड किया है इसे। ये हमने कुछ तीन से चार अनियन लिए जो फाइनली चॉप्ड की है। ये जिंजर एंड गार्लिक है जो फाइनली चॉप्ड किया है हमने। ये कुछ हमारा ये हमने ऑयल लिया है। ये हमारे कुछ spice chaat masala, chilli flake, black pepper, salt and garam masala. ये हमारी कुछ सॉसेज हैं। ये हमने मायोनीज़ ली है। ये हमारी शेज़वान सॉस है। ये हमारी होममेड शेज़वान सॉस है फ्रेंड। इसकी रेसिपी आपको चाहिए तो हमें कमेंट्स बॉक्स में बताइए। चलिए हम बनाना स्टार्ट करते हैं। ये हम इसमें अपना ऑयल ऐड कर रहे हैं। और फ्रेंड्स, हम अपने ऑयल में जिंजर और गार्लिक डालेंगे जो हमने फाइनली चॉप्ड करके रखा था। इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। हमें अपने लहसुन, जिंजर और गार्लिक को अच्छे से भूनना है। फ्रेंड्स, आप एक बार ज़रूर ही बना के देखिए, आपको बहुत पसंद आएगी। ये हमारी चिकन स्टफिंग है। हम वेज वाला zingy parcel की जो पनीर स्टफिंग होती है उसकी रेसिपी भी आपको देंगे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। ये देखिए हमारा जिंजर और गार्लिक अच्छे से भुन रहा है। हमें इसे अच्छे से भूनना है फ्रेंड्स, ताकि इसकी स्मेल ना आ जाए। अगर ये हम इसे अच्छे से भूनेंगे नहीं तो हमारी जिंजर और गार्लिक की स्मेल इसमें रह जाएगी हमारी स्टफिंग में और वो अच्छी नहीं लगेगी। ये देखिए हमारा जिंजर और गार्लिक अच्छे से भुन रहा है। थोड़ा इसका कलर चेंज हो जाए फ्रेंड्स तो हम इसमें अपनी अनियन ऐड करेंगे। चलिए फ्रेंड्स, हमारा जिंजर और गार्लिक भुन चुका है। अब हम इसमें अपनी अनियन ऐड करते हैं।
और अब हमें अनियन इसमें ऐड करके अनियन को भी अच्छे से भूनना है। अनियन को फ्रेंड्स हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना, थोड़ा ट्रांसलूसेंट ही रखना है। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्याज भी अच्छे से भुन रही है। आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है, हमारे बताने का तरीका अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें। चलिए फ्रेंड्स, हमारी प्याज भी देखिए अच्छे से जितनी हमें करनी थी उतनी हो चुकी है, थोड़ी सॉफ्ट हो चुकी है। अब हम अपनी जो हमारी ये थ्री बेल पेपर्स हैं, ग्रीन, रेड एंड येलो, उसे भी हम ऐड करते हैं और इस सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। हमें अपनी सब्ज़ी को फ्रेंड्स ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ी क्रंचीनेस होगी हमारी स्टफिंग में तभी अच्छी लगेगी। और हमारा चिकन पकेगा तो वो वैसे ही सॉफ्ट हो जाएगी, तो इसलिए हमें पहले ज़्यादा नहीं पकाना इसे। देखिए फ्रेंड्स, हमारी जो ये मिक्सचर है कितना अच्छा लग रहा है देखने में, कितना कलरफुल है। ये सारी वेजीज डालने में कितनी कलरफुल हो गई है ये। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी अच्छे से कुक हो चुकी है सारी वेजीज। ये देखिए आप कितने अच्छे से कुक हुई है और कितनी कलरफुल, कितनी सच में बहुत अच्छी लग रही है माशाल्लाह से। चलिए हम इसे थोड़ी सी और कुक कर लेते हैं ताकि इसका जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए, ताकि हमारा चिकन भी अच्छे से कुक हो जाए। अब हम इसमें अपना चिकन ऐड करेंगे फ्रेंड्स। हमें चिकन के भी छोटे छोटे पीस ही करने हैं, ज़्यादा बड़े नहीं करने। बेल पेपर के और चिकन के पीस अप्रॉक्सीमेटली सेम ही रखने हैं। इसे भी अच्छे से मिक्स करना है फ्रेंड्स।
और अब हम इसमें कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारा चिली फ्लेक्स, ये चाट मसाला, ये गरम मसाला, salt and black pepper. चलिए फ्रेंड्स, इसे हमें अच्छे से मिक्स करना है। देखिए हमारा जो चिकन है फ्रेंड्स, अभी थोड़ा थोड़ा कच्चा है, थोड़ा सा और पकाना है इसे। और इसमें हम अब थोड़ी सी शेज़वान सॉस ऐड करेंगे। ये फ्रेंड्स हमारी होममेड है, अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो हम आपको ज़रूर देंगे इंशाअल्लाह। आप हमें कमेंट्स बॉक्स में बताइए। ये हमने एक चम्मच डाली है, हम दो चम्मच और ऐड करेंगे इसमें। इसमें हम थोड़ी सी मायोनीज़ भी ऐड करेंगे फ्रेंड्स, थोड़ा सा मीठा मीठा टेस्ट आना चाहिए इसमें, थोड़ा तीखा टेस्ट आना चाहिए। तो हमारे zingy parcel में बहुत अच्छा टेस्ट आता है, बहुत टेस्टी बनते हैं हमारे चिकन zingy parcel. एक बार आप ज़रूर बना के देखिए, इस ट्रिक से आपको बहुत पसंद आएंगे इंशाअल्लाह। इस सबको हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हमारी स्टफिंग तैयार होने वाली है। अब हम इसमें थोड़ा सा कोरिएंडर ऐड करेंगे, जो हमने अपना कोरिएंडर फाइनली चॉप करके रखा था, अब वो हम इसमें ऐड कर रहे हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स ये कोरिया ग्रीन कोरिएंडर तो मेरा फेवरेट इंग्रेडिएंट्स है, इसके बिना तो सब्ज़ी अधूरी होती है। सच में बहुत खुशबू आ रही है माशाअल्लाह से, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। ग्रीन कोरिएंडर डालते तो बहुत अच्छी एकदम खुशबू आने लगी फ्रेंड्स। चलिए हमारी स्टफिंग रेडी हो चुकी है। अब आप इसके zingy parcel बनाइए। आपको फुल रेसिपी zingy parcel की हमारी पहले वाली zingy parcel की वीडियो मिल जाएगी। अल्लाह हाफिज़। Thank you watching friends.